कलहल उपचल अधिकारी रतन वर्मा ने आज सुबही करहल में अधिकरमन के खिलाफ आभ्यान चलाया इस जुनान उन्होंने अधिकरमन कारियों को अधिकरमन हटाने की कड़े शब्दों में चरताव नी दी और ने कहा कि अगर अतिक्रमनकारी अपनी हरकतों से बाच नहीं आए तो उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई की जाएगी पूर्जिला पंचाइट अधिया उश्हाफिस अब्रूल सलाम के डेटत में हाजारों किसानों ने गांधी समाधी पर धर्ना प्रदेशन किया किसानों के हातों भू माफियाओं को गिरिफतार करो किसानों की जमीन वापिस करो स्लोगन लिखी तक्तियां थी वही दूस्ट्री और आजम खान की मुश्किले कम नहीं हो रही है आजम खान के खिलाफ एक और मुकदमा थाना को द्वाली रामपूर में डग्याती के मामले में दर्ज हो चुका है रामपूर सफा सांसत आजम खान के खिलाफ ठाना को दुवाली में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है जिसमें आजम सहित चार लोग नामसत हैं आगरा शेहर के पक्की सराय इलाके में पूर प्रिधानवंत्री इंदिरा गांधी की प्रतिमा शतिक रस्त मिली इस पर कांगर्स निताओं ने कुछ शरार्थी तप्वों का हाथ बताया कुछ शेत्रवासियों का कहना है कि यह किसी जानवर का काम है कांगर्स अध्यक्ष आजी जमिल के पूरे मामले को ले कर कहना है कि कोई जानवर इतनी उँचे चबूत्रे पर नहीं चर सकता आज जमीर ने नगरपालिका पर आरोप लगाते हुए कहा कि मूर्ती के पास कुड़े का धेर लगा रहता है और सरकार बदले की भावना से ये कारे करवा रही है इंद्रा गांदी जी बारत रतन भी है और उनका हिंदुस्तान के अंदर एक एहम इतिहास रहा है उसको लेकर हम हाजी साहब से आज जानना चाहेंगे हाजी साहब क्या कहेंगे आप इस पर जो आज इंद्रा गांदी जी की मूर्ती छतिगरस्त नजर आई आप लोगों का श्रीमती इंद्रा गांदी जो पूर पिर्धान मंत्री थी जनोंने देश के उपर अपने प्राल तक निशावर कर दिये वहां उनकी मूर्ती जो है 1984 में कांग्रेसियों ने लगाई थी वहां के कांग्रेस के कारकरताओं ने हमें बताया कि सुबा और नोंने फाई यार भी कराई जैसे हमें पता लगा हम वहां पहुँचे मैं और दुस्यान शर्मा जिलाद्देश वहां पहुँचे और वहां हमने देखा कि मूर्ती तूटी पड़ी हुए थी और पुलिस के लोग भी माँ खड़ेते हैं हमें बताया कि साब पुलिस भी यहां आई थी और वो देखा इससे पहले भी हम परशाशन को अबगत करा चुके हैं कि महां डलाव घर बना दिया गया बढ़ी गंदगी रहती है आवारा जानवर मां इकटे रहते हैं तो परशा बना दें रहलिंग लगा दें लेकिन किसी ने नहीं सुरी तो आज हमें बड़ा अफसोस हुआ कि को जावाचनी तत्वों ने अपनी जो है मतब किसी गंदे एरादे से उस मूर्ती को मां से हटाना चाहा होगा उसको कांग्रेस के लोग बरदाश्टी करेंगे जैसे ऐसे का लगा कांग्रेस के लोगों में जो है बहुत रोश है इसलिए मैंने एडियम सिटी को फून किया और उनसे बात की वो बाहर थे उन्होंने का मैं आ जाऊँगा तो हाजी साब हम मूर्ती को वहां लगवा देंगे तो इसलिए मेरा जिला प्रशाशन से मांग है जिला अधिक जो भारत रतन थी और पूर फिर्दान मनती थी देश के लिए उनका बड़ा योगदान है देश की तामीर और तरक्की में उन्होंने अपने प्रान तक जो है निशावर कर दिए इसलिए देश की ऐसे मतलब भू शख्सियत की ऐसी ऐसी नेतरी की जो हमें मूर्थी जो है त तुरंत लगा देनी चाहिए इससे पहले के कोई बड़ा अंदोलन खड़ा हो जाए उसको हमने चेताब नी दे दिये परशाशन को देखिए परशाशन कब जो है जाकता है तो मैं समझता हूँ कि परशाशन इसको हलके में नहीं लेगा और कांग्रेस के लोग जो है उनमें र शांती के लिए जो है जो मिशन चलाया था और वो शांती के लिए राश्टी एकता के लिए संपर्दा एकता के खिलाफ एक जंग शुरू की थी और उसमें उनका जो है वो प्राव तक जो है अपने गवा दिये इसलिए हमें उनकी हर वक्त याद आती है लादा जो जो रास की मिसाल दे सकते हैं जो फाइशा है पहले इसलाम को पढ़ा है कुरान को दुनिया के तमाम मसाइल का हल है हमारे लिए पाकिस्तान या साओधी अरब मिसाल नहीं है हमारे लिए हम चलेंगे कुरान हमारे इमान है हदीस हमारी इमान है जो उसमें हमें हुकम होगा वो हम करेंग के लिए हम सबको साथ लेके चलें साथ है विबक्ष को खास तोर पर कांग्रेश कोी भारतिय जन्दा पार्टी की इस नीती पर शक है कि कशमीर के अखाला गैस के कश्मीर के हाला जो है वो काफी नाजुक है और भारतिय जंता पाट्डी के जो मुखे नेता हैं उन लोगों का ये कहना है कि कश्मीर इस वक्त सामानने स्थिती पर है मैं राशित कुरेशी सीमन नीूस के लिए आगरा से बामरला ग्राम पंचायत में ग्राम और थान की मीटिंग हुई जिसमें भूमी हीन लोगों ने सरपंच महोदेश सावित्री देवी को ग्यापन सोपा और मांग की कि पूरे बामरला गाउं पंचायत में प्रभावी वद दबंगी वचल अचल संपत्ति वालों का कबजा है कई बार बाडबे जुला कलेक्टर वप्रशासनिक अधिकारियों को अफगत कराने के बाद भी कोई कारवाई नहीं हो रही जहाँ पुलिस को गरीबों और मजलूमों का सहारा कहा जाता है वही तंबोर थाने में इसके उल्टे देखनी को मिल रहा है जो यह आपको बताते चले कि चोरियों के मामले इतने बढ़ रहे हैं कि आए दिन चोरिया हो रही है जिससे पुलिस इतनी सकती दिखाती नजर आ रही है कि जिनको पकड़ाना चाहिए उन भर कोई ध्यान ही नहीं और जिनके खिलाव कभी भी थाने में कोई एप्लिकेशन भी नहीं आया उनको पुलिस जबरदस्ती पकड़ कर लाती है और उनसे पूश ताच करती है एतनी नहीं मारती तक है जिसका जीता जाकता सबूत अमरजीत के रूप में देखने को मिला और ये पीरित का कहना है कि प्रधान के कहने पर किसी पूती लाल के जगा अमरजीत को पकड़ लिया गया और पीरित का ये भी कहना है कि कुछ गाउं के लोग भी वहां वजूद थे जिरो ने बताया कि यह पूति लाल नहीं बलकि अमरजित है फिर भी कॉंस्टेबल रोहित और गोतम ने उनकी एक भी नहीं सुनी और अमरजित को पकड़ कर हवालात मिले गए जहाँ 24 घंटे हवालात में बंद रखा गया और मारा पीटा गया उतर परदेश के मुरादबाद में दिल्ली रोड पर स्थित मोक्ष धाम से अस्थिया गाइब होने से हंगामा मच गया उतर हंगामे की सुचनपर पुलिस बल मोक्ष पर पहुँच गया और मोक्ष धामे लगे CCTV कैमरे की मदद से अस्थिया गाइब होने की जाच में जुट गई पुलिस अधिकारियों ने मामले की गंबीरता को देखते हुए शम्षान में लगे CCTV कैमरे में आस्या ले जाने वाले लोगों की जाच की और शम्षान में करणारत चार करमचारियों को हिरासत बिलिया है फिलाल पुलिस पूरे मामले की जाच कर रही है गाजेबाद के डॉक्टर बीपी त्यागी यूँ तो हमेशा सुर्ख्यों में चाहे रहते हैं लेकिन इस बार डॉक्टर ब्रिजबाल त्यागी ने एक और ऐसा कारनामा कर दिखाया जिसके चलते एक बार फिर जहां वे गरीबों के रहनुमा बने तो महीं उन्हें वर्ल्ड बोक अफ रिकोर्ट लंदन में नाम दर्श कर खिताब से भी नवाजा गया फिल्मी अंदाज में ज्वैलर्स के घर में लूट के इरादे से घुसे बदमाशों ने घर की महिलाओं को गन पॉइंट पर लेकर बंदत बना लिया मामला कोतवाली धाना बिरासपूर के महला साहुकारा का है महले निवासी नीरत अगरवाल की तहसील रोड पर ज्वैलरी की दुकान है घरवाले सभी लोग दुकान पर थे इसी का फायदा उठाकर आज बदमाश दिन दहाडे डकैती के हिरादे से घर में घुसाए और महिलाओं को गन पॉइंट पर ले लिया चीक पुकार सुनकर महले वासी भी आ गए बदमाश अपने अवैद तमंचे लहराते हुए मोके से फरार हो गए वही भागते समय एक बदमाश का तमंचा भी गर गया मोके पर पहुंची पुलिस ने बदमाशों के काफे खोजबीन की लेकिन पुलिस को कोई सुराग नहीं लग पाया उधर घटना घर में लगे सीची टीवी कैमरे में कैद हो गई वही पुलिस ने सीची टीवी के आधार पर बदमाशों के तलाश शुरू कर दी है क्या उसकी तजबीर उसमें कैद हुए है जी हाँ उसमें गुले लेकिर उसे नकाब पहन रफ़ा था अच्छा उसके साथ ही बाहर दे हाँ चीज लग तो रहते कि कुछ है लेकि समझ में लिया लेकि तो फिर वह भागा कैसे है अचान्मी जब बहुत जोजों से लोगों की आवाज होने लगी तो फिको टड़के भाग थिया कि कोई आना चाहे लोग लेना आपने पोलिस को सुच ना ती कितने दरबद पवांचेतश पांच में पांच में पांच में पांच में था उसके मुझे सही प्रिकार से आवाज भी नहीं निकल पा रही उसके कहने के अनुसार तुरंस एकदम मैं घर पे बागा और जब मैं घर पे आया तो काफी पब्लीक हिखटी दी और वो जो बदमाश था रकेट वो अपने आप जो था अपने उसका में जब उनने काफी पब्ल से जहां देर रात अम्बूलंस को फोन किया पर अम्बूलंस ना पहुंच सकी तो पेड़ अपनी गर्वती महिला को ट्रेक्टर ट्रॉली में लेटा कर स्वास समुदाइक केंद्र पहुंच कया और समुदाइक के गेट पर ट्रेक्टर ट्रॉली में गर्वती महिला ने जड़े जया झाल